हेलो दोस्तों, स्वागत करते हैं आप सभी का AKS education YouTube channel पे। तो आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे एसएससी यानी कि स्टाफ सिलेक्शन कमीशन के द्वारा SSC CGL के notification को यहाँ पे जारी कर दिया गया है। तो आप एप्लीकेशन फॉर्म में ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई कर सकते हैं। तो लास्ट तक मेरे साथ इस वीडियो में बने रहिएगा, सारी डिटेल ऑफिशियल notification से आपको बताने वाला हूँ। तो यहाँ से आप ऑफिशियल notification को डाउनलोड कर सकते हैं और यहाँ से सारी डिटेल्स आप चेक कर सकते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, इसका ऑफिशियल notification पे हम आ चुके हैं, जो कि SSC CGL यहाँ पे कंबाइंड ग्रेजुएट लेवल एग्जामिनेशन 2020 के रिगार्डिंग जारी यहाँ पे किया गया है। इसमें अप्लाई करने के लिए दिया गया कि 29 दिसंबर 2020 से लेकर के आप इसमें 31 जनवरी 2021 तक अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो ऑनलाइन एप्लीकेशन फ़ी आप 2 फरवरी 2021 तक यहाँ पे फ़ी पेमेंट कर सकते हैं। अगर आप यहाँ पे ऑफलाइन वे में फ़ी पेमेंट करना चाहते हैं तो जनरेशन जो है ऑफलाइन चालान का आप 4 फरवरी 2021 तक कर सकते हैं और 6 फरवरी 2021 तक पेमेंट कर सकते हैं। यहाँ पे बात करते हैं सीबीटी यानी कंप्यूटर बेस्ड एग्जामिनेशन जो टीयर वन का होगा 29 मई 2021 से लेकर के 7 जून 2021 तक होने वाला है। और यहाँ पर टीयर टू एग्जामिनेशन का डेट जो है डिस्क्रिप्टिव पेपर होगा, उसका भी नोटिफाइड आपको लेटर यानी बाद में किया जाएगा। यहाँ जो वैकेंसीज निकाली गई इसके बारे में डिटेल्स ऑफ द पोस्ट आप चेक कर सकते हैं। ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, पे लेवल एट की यहाँ पे देख सकते हैं, नेम ऑफ द पोस्ट, इसी के साथ साथ एज लिमिट आपका यहाँ पे दिया गया है कि किस पोस्ट पे अप्लाई करने के लिए आपकी एज लिमिट कितना होना चाहिए। तो असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर में तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। असिस्टेंट अकाउंटेंट्स ऑफिसर की बात करते हैं तो तीस साल से ज़्यादा नहीं होना चाहिए। अब ये जो एज लिमिट आपके दी गई है जनरल कैटेगरी के लिए है। इसके अलावा अगर आप एस सी एस टी हैं पाँच साल की छूट मिलेगी, ओबीसी को तीन साल की, और इसी तरह से आगे डिटेल कैटेगरी वाइज दिया गया है notification में। पे लेवल सेवन के पोस्ट वाइज यहाँ पे देख सकते हैं आपकी क्या क्या एज लिमिट रहने वाली है, तो आप यहाँ पे डिटेल्स चेक कर सकते हैं। आगे यहाँ पे दिया गया है, आगे आपको देखने को मिल जाता है पे लेवल सिक्स का यहाँ पे कौन कौन से पोस्ट है और कितनी एज लिमिट इस पे रखी गई। तो असिस्टेंट की पोस्ट है, इसमें सब इंस्पेक्टर की पोस्ट है, जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर की पोस्ट है जो कि बत्तीस साल तक आप अप्लाई कर सकते हैं। इसी तरह से आगे पे लेवल फाइव की आपको देखने को मिल जाती है, पोस्ट वाइज आप डिटेल चेक कर सकते हैं। पे लेवल फोर की पोस्ट यहाँ पे दी गई है, तो आप सैलरी भी साथ में यहाँ पे चेक कर सकते हैं। बाकी यहाँ पे डिटेल्स आपको दिया गया डिजेबिलिटी से रिलेटेड, तो आप यहाँ पे डिटेल्स चेक कर सकते हैं। ऑफिशियल notification आपका 63 पेज का है, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगा, तो वहाँ से डाउनलोड करके इसे डिटेल में पढ़ सकते हैं। अब यहाँ पे वैकेंसीज एंड रिजर्वेशन की बात करते हैं तो देख सकते हैं छः हज़ार पाँच सौ छः वैकेंसीज यहाँ पे निकाली गई है। ग्रुप बी में गजेटेड पोस्ट की बात करते हैं तो 250 वैकेंसी है। Group B non gazetted post की बात करते हैं तो तीन हज़ार पाँच सौ तेरह वैकेंसी है। ग्रुप सी के लिए दो हज़ार सात सौ तैंतालीस वैकेंसी यहाँ पे निकाली गई है। आगे नेशनलिटी की बात करते हैं तो ऑल ओवर इंडिया की वैकेंसी है, आप ऑल ओवर इंडिया से अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। एज लिमिट की बात करते हो एक एक दो हज़ार इक्कीस के अनुसार काउंट यहाँ पे किया जाएगा। एज लिमिट में छूट मिल जाता है, इसके रिगार्डिंग आपको यहाँ पे जानकारी मिल जाती है S C S T O B C और यहाँ पे पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट के लिए। एक सर्विसमैन है तो भी आपको इसमें रिलैक्सेशन मिल जाता है। बात करते हैं इसेंशियल एजुकेशनल क्वालिफिकेशन के बारे में, यानी कि कौन कौन यहाँ पे अप्लाई कर सकता है। तो एक एक दो हज़ार इक्कीस के अकॉर्डिंग आपका एजुकेशनल जो है डिग्री आपका काउंट यहाँ पे किया जाएगा। अब यहाँ पे असिस्टेंट ऑडिट ऑफिसर्स की बात करते हैं या असिस्टेंट अकाउंट्स ऑफिसर की बात करते हैं तो इसेंशियल क्वालिफिकेशन अगर आपने बैचलर्स डिग्री किया हुआ है तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं।
डिजायरेबल क्वालिफिकेशन आपके पास है, एक्स्ट्रा प्रेफरेंस आपको यहाँ पे मिलेगा। बात करते हैं जूनियर स्टैटिकल ऑफिसर्स के लिए, तो बैचलर्स डिग्री आपने किसी भी सब्जेक्ट में किया हुआ है अप्लाई कर सकते हैं, लेकिन साथ में यहाँ पे बोला गया कि ट्वेल्व स्टैंडर्ड में आपका मैथमेटिक्स पढ़ा हुआ होना चाहिए, जो कि सिक्सटी परसेंट मार्क्स आपके होने चाहिए, तभी आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। यानी तो बैचलर्स डिग्री आपने किसी भी सब्जेक्ट में किया है, लेकिन statistics as one of the subject आपका डिग्री लेवल पे होना चाहिए, तो अप्लाई यहाँ पे कर सकते हैं। और जितने भी अदर पोस्ट हैं उस पर सभी में बैचलर्स डिग्री आपसे मांगा गया है। अप्लाई कैसे करना है, Apply Now का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिलेगा, उस पर जैसे ही क्लिक करेंगे आप इस पेज पर आएंगे। वन टाइम रजिस्ट्रेशन यहाँ पे करना होता है, तो सबसे पहले अगर आपने पहले से रजिस्ट्रेशन इसमें किया हुआ है तो सिंपली रजिस्ट्रेशन नंबर पासवर्ड यहाँ पे डाल करके लॉगिन करके अप्लाई कर सकते हैं। अगर आप पासवर्ड भूल चुके हैं तो फॉरगेट पासवर्ड यहाँ से कर सकते हैं। अगर आप नए यूजर हैं, पहली बार विजिट कर रहे हैं, तो न्यू यूजर पे क्लिक करके सबसे पहले रजिस्ट्रेशन करेंगे, उसके बाद ही जाकर के यहाँ पे अप्लाई करेंगे। आप यहाँ से नोटिफिकेशन भी डाउनलोड कर सकते हैं। बात करते हैं फोटोग्राफ्स के बारे में, तो फोटोग्राफ्स में दिया गया कि पासपोर्ट साइज कलर फोटोग्राफ्स आपको लगाना है, जेपीजी फॉर्मेट होना चाहिए, बीस से पचास के भी साइज इसका होना चाहिए, और फोटोग्राफ्स पे आपका डेट ऑफ फोटो मेंशन होना चाहिए, यानी जब भी आपने फोटो खिंचवाया है उसका डेट मेंशन यहाँ पे होना चाहिए, नहीं तो आपका फॉर्म को रिजेक्ट यहाँ पे कर दिया जाएगा। एप्लीकेशन फ़ी की बात करते हैं तो हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी रखी गई। इसके अलावा अगर आप एस सी हैं, एस टी हैं, पी डब्ल्यू डी कैंडिडेट है, एक्स सर्विसमैन है या किसी भी कैटेगरी के वुमेन कैंडिडेट हैं, कोई भी एप्लीकेशन फ़ी आपको देना नहीं पड़ेगा यहाँ पे। आगे यहाँ पे सेंटर ऑफ एग्जामिनेशन के बारे में आप देख सकते हैं किस किस रीजन में कहाँ कहाँ सेंटर दिया गया है, यहाँ से आप डिटेल्स चेक कर सकते हैं, तो उसके अकॉर्डिंग आप अपना सेंटर यहाँ से चूज कर सकते हैं एप्लीकेशन फॉर्म में। उसके बाद आप यहाँ पे scheme of the examination check कर सकते हैं। टीयर वन में कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, टीयर टू भी कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम होगा, उसके बाद टीयर थर्ड में आपका pen and paper mode descriptive paper होगा, टीयर फोर में यहाँ पे कंप्यूटर प्रोफिशिएंसी टेस्ट या डाटा एंट्री स्किल टेस्ट होगा। जिस भी पोस्ट के लिए एप्लीकेबल होगा उसी पोस्ट के लिए केवल एग्जाम होगा। अब यहाँ पे जो भी आपका एग्जामिनेशन से रिलेटेड जानकारी है सारा चीज़ इसमें दिया गया है कि आपका scheme of the tier one tier two exam का क्या होगा। तो टीयर वन में आप चेक कर सकते हैं जनरल इंटेलिजेंस एंड रीजनिंग, उसके बाद general awareness, quantitative aptitude, English comprehension के पच्चीस पच्चीस क्वेश्चन रहेंगे, पचास पचास मार्क्स के रहेंगे, एक घंटे का टोटल एग्जाम यहाँ पे होने वाला है। टीयर टू में पेपर वन आप चेक कर सकते हैं, क्वांटिटेटिव एबिलिटी है। पेपर टू आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं, इंग्लिश लैंग्वेज एंड कंप्रीहेंशन है। पेपर थर्ड जो कि स्टैटिक्स होने वाला है, उसके बाद पेपर फोर में आपका जनरल स्टडीज यानी फाइनेंस एंड इकोनॉमिक्स होगा। तो जिस भी पोस्ट के लिए पेपर एप्लीकेबल होगा केवल उसी पोस्ट पे होगा। और यहाँ पे देख सकते हैं आपकी मार्क्स और नंबर ऑफ क्वेश्चंस देखने को मिल जाता है। दो घंटे का एग्जाम यहाँ पे प्रत्येक पेपर होने वाला है। अब यहाँ पे tier one tier two paper के बारे में दिया गया है, ऑब्जेक्टिव टाइप का होगा, मल्टीपल चॉइस क्वेश्चन होंगे, इंग्लिश हिंदी दोनों में ही पेपर देखने को आपको मिल जाता है। और यहाँ पे डिटेल्स आप चेक कर सकते हैं, निगेटिव मार्किंग के रिगार्डिंग आपको सारी जानकारी यहाँ पे प्रोवाइड कर दी गई है। उसके अलावा कौन सा पेपर किस पोस्ट के लिए होगा वो यहाँ पे दिया गया है। फिर उसके बाद आपका scheme of the tier third examination के बारे में दिया है, पेन एंड पेपर मोड में होगा, डिस्क्रिप्टिव पेपर होने वाला है इंग्लिश और हिंदी में, जो कि आपका राइटिंग ऑफ एसे या प्रेसिस या फिर लेटर या एप्लीकेशन रहने वाला है। हंड्रेड मार्क्स का रहेगा, एक घंटे का एग्जाम रहेगा। इसके रिगार्डिंग आपको जानकारी मिल जाती है, हिंदी और इंग्लिश दोनों में पेपर का लैंग्वेज देखने को मिलेगा। टीयर फोर में स्किल टेस्ट आपका रहेगा और आपका सिलेबस भी यहाँ पे मेंशन कर दिया गया है, तो सिलेबस आप यहाँ से डाउनलोड करके डिटेल में इसे पढ़ सकते हैं, सिलेबस के अकॉर्डिंग अपनी तैयारी कर सकते हैं।
बाकी जानकारी आपको notification में प्रोवाइड, अगर आप इसमें एप्लीकेबल हैं ऑल ओवर इंडिया से आप अप्लाई कर सकते हैं। हंड्रेड रुपीज़ एप्लीकेशन फ़ी है। लास्ट डेट आप यहाँ पे चेक कर सकते हैं। सारी चीज़ मैंने आपको बता दी किस तरह से फॉर्म अप्लाई करना है, सारा यहाँ पे आपको स्टेप वाइज दिया गया है। Apply Now का लिंक डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वहाँ से जाकर के आप अप्लाई कर सकते हैं। तो आज के अपडेट में बस इतना ही। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए, दोस्तों के साथ शेयर कीजिए, नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन प्रेस करना ना भूलें। कोई डाउट हो कमेंट कीजिए। Thanks for watching this.